हेलो फ्रेंड्स, मैं होगा और आप देख रहे हैं Smart Tech Platform. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग pm kisan samman nidhi yojana के बारे में बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, pm kisan samman nidhi yojana में उन सभी किसानों के बारे में बात करने वाले हैं जो खुद से online आवेदन किए थे। जी हाँ फ्रेंड्स, जो खुद से online आवेदन किए थे उन सभी किसानों का एक pending list जारी किया गया है। तो अगर pending list में किसान भाइयों का नाम है, जिन जिन किसान भाइयों को pending list में नाम है, तो उनमें से बहुत सारे किसान भाई कमेंट कर रहे हैं कि हम online अप्रूव्ड कैसे कराएँ। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इसी के बारे में आपको पूरी डिटेल में जानकारी देंगे कि अगर आपने भी online आवेदन किए हैं और आपका भी नाम pending list में अभी तक वेरीफाई नहीं हो पाया है तो आप online आवेदन को वेरीफाई अप्रूव्ड कैसे करा सकते हैं और आपको अप्रूव्ड होने के बाद कब तक पैसा मिलेगा, क्या जनवरी में आपको एक साथ चौदह हज़ार रुपया मिलेगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए और अभी तक आपने हमारे चैनल Smart Tech Platform को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए और अगर आपको pm kisan रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, हम उसका जवाब आपको जरूर देंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको बताते हैं कि आप pending list कहाँ से देख सकते हैं कि आपका, आप जो online आवेदन किए थे वह आपको pending list में आपका नाम है या नहीं। तो आप इसके लिए आपको pm kisan की ऑफिशियल वेबसाइट pm kisan dot G O V dot in पर जाना होगा। इसमें आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए आना है। यहाँ पर आपको एक एक ऑप्शन मिलेगा डैशबोर्ड का, इसमें आपको क्लिक करना है। इसमें जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं विलेज डैशबोर्ड है, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा विलेज डैशबोर्ड। यहाँ पर अपना state सेलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट, सब डिस्ट्रिक्ट, फिर विलेज, फिर शो बटन पर क्लिक करना है। तो चलिए एक एक करके सिलेक्ट कर लेते हैं। पहले अपना state सेलेक्ट कर लीजिए, फिर आपको यहाँ पर अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, फिर यहाँ पर आपको अपना विलेज जो है सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, फिर नीचे आपको चले आना है और विलेज सेलेक्ट कर लेना है, फिर शो बटन पर क्लिक करना है। शो बटन पर जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा कुछ देर बाद आपके पास कुछ यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो आपके पास इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं village status, payment status, Aadhaar authentication status, online registration status. तो आपको यहाँ पर online रजिस्ट्रेशन स्टेटस पर क्लिक करना है pending list देखने के लिए। इसमें आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल रजिस्ट्रेशन जो है 508 है, एक्सेप्ट बावन, रिजेक्ट 416, pending 40 है। तो आपको pending वाला सबसे नीचे में मिल जाएगा। यहाँ पर आपको जो है एकदम नीचे आ जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन pending, जो अभी तक ना वेरीफाई हुआ है ना कुछ हुआ है, तो ये जो है ये pending list है। तो इसमें अगर आपका नाम है, जैसे यहाँ पर किसान का नाम दिया हुआ है, ये जो है ये फार्मर नेम है और ये जो है फार्मर का पिता का नाम है। तो ये जो है यहाँ पर आपको अगर इस लिस्ट में आपको ना आपका नाम है तो आपका अभी तक वेरीफाई नहीं हुआ है, जिस कारण से आपको अभी तक एक किस्त का पैसा नहीं मिल पाया है। तो आपने बहुत पहले ही अगर रजिस्ट्रेशन कराए हैं और अभी तक वेरीफाई नहीं हुआ है तो इसके लिए आपको सबसे पहले आपको अपना तहसील कार्यालय जाना होगा। वहाँ पर जाकर ही आप वेरीफाई करा सकते हैं। ऑनलाइन वेरीफाई कराने का ये जो है ऑप्शन नहीं है। अभी अगर आपका बहुत दिन पहले ही बहुत दिन पहले ही आप रजिस्ट्रेशन कराए हैं और आपका अभी तक वेरीफाई नहीं हुआ, तभी आपको जाना है। अगर कुछ दिन पहले रजिस्ट्रेशन कराए हैं तो आपको वहाँ जाना नहीं है, ऑनलाइन आपका ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा कुछ दिन के बाद। लेकिन अगर बहुत दिन पहले ऑनलाइन किए हैं और अभी तक वेरीफाई नहीं हो हुआ है तो आपको तहसील कार्यालय जाना होगा। वहाँ जाने से पहले आपको कुछ डॉक्यूमेंट साथ ले लेना है, आपका जो है आधार कार्ड का फ़ोटोकॉपी, अपना बैंक अकाउंट का फ़ोटोकॉपी और आपका जो है आपका ज़मीन का रसीद का विवरण और एक फॉर्म वहीं पर मिलेगा। तहसील कार्यालय में एक फॉर्म भरने के लिए बोला जाएगा, pm kisan samman nidhi yojana का फॉर्म रहेगा, उसको भर के एक एप्लीकेशन लिख के दे दीजिएगा, आपका वहाँ से वेरीफाई कर दिया जाएगा। और वेरीफाई होने के बाद जो है आपको पैसा मिलना मिलने लगेगा। तो आपको ऑनलाइन ऐसा कोई ऑप्शन नहीं कि ऑनलाइन आप वेरीफाई करा सकते हैं, ऑफलाइन ही वेरीफाई होगा। तो इसके लिए आपको तहसील कार्यालय ही जाना होगा। और बात आता है कि आपको जनवरी में पैसा मिलेगा कि नहीं और कितने किस्तों का पैसा एक साथ मिलेगा। तो अगर आप बहुत पहले ही रजिस्ट्रेशन कराए हैं 2019 में तो आपको एक साथ जो है चौदह हज़ार रुपये मिलेगा। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आपका रजिस्ट्रेशन डेट, रजिस्ट्रेशन पीरियड जो है आपका 2019 का है तो आपको एक साथ चौदह हज़ार रुपये मिलेगा। लेकिन अगर आपका 2020 का है तो आपको 2020 जैसे मान लीजिए मार्च से जुलाई के बीच है तो आपको तीन किस्त मतलब छः हज़ार। अगर आपका जुलाई से अगस्त के बीच तो दो दो किस्त चार हज़ार। और अगर अगर अगस्त से नवंबर, अगस्त से नवंबर के बीच आपको दो हज़ार, नवंबर से जो है मार्च के बीच आप रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो आपको एक किस्त का पैसा मिलेगा। तो इस तरह से जो है पैसा दिया जाएगा रजिस्ट्रेशन पीरियड के अनुसार। तो आप चेक कर लीजिए कब रजिस्ट्रेशन कराए हैं और किस तरह रजिस्ट्रेशन हुआ है आपका, इसी से आपको पैसा दिया जाएगा। तो आप ऑनलाइन वेरीफाई कराने का ऐसा कोई ऑप्शन नहीं कि ऑनलाइन वेरीफाई करा सकते हैं, आपको ऑफलाइन ही वेरीफाई कराना होगा। अगर आपका बहुत दिन पहले ही रजिस्ट्रेशन किया हुआ हो गया है तो आपको ऑफलाइन वेरीफाई कराना होगा।
तो इसके लिए तहसील कार्यालय जाइए, वहाँ से आपका हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल Smart Tech Platform को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए और अगर आपको pm kisan रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, हम उसका जवाब आपको जरूर देंगे। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। थैंक्स।